दुनिया भर के बाजारों में भले ही अभी भी मंदी की चिंताएं हों, महंगाई का डर हो या फिर ब्याज दरें कब बढ़ना रुकेगी इस पर अंदाजा लगाने का सिस्टम चल रहा हो, लेकिन भारतीय बाजार जबरदस्त मजबूती के साथ लाइफ टाइम पर लाइफ टाइम हाई बना रहे हैं। आपको लग रहा है अरे अभी कहाँ पहुंचे, लेकिन NIFTY है कितना दूर, मुश्किल से 200 point. Bank Nifty life high बना चुका है और मिड कैप और स्मॉल कैप शेयर जो आपके चेहरे पर मुस्कुराहट लाते हैं वो हर रोज नए हाई की तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में हमने की है एक खास सीरीज की शुरुआत, LIFE @ LIFE HIGH। जी हाँ, जब बाजार जिंदगी भर के सबसे ऊपरी स्तरों के आसपास ट्रेड करें या वहां पर ट्रेड करें तो आपके लिए जानना समझना बहुत ज़रूरी है कि व्हाट नेक्स्ट, अब आगे क्या। अब भी खरीदारी करें, पैसा लगाएं, बने रहें, प्रॉफिट बुक करें, और यदि ये सब कुछ करना है तो कहाँ करना है, कैसे करना है। और इसीलिए इस सीरीज की शुरुआत हम करने जा रहे हैं बाजार के जाने माने दिग्गज और वेल्थ क्रिएशन के हिंदुस्तान के सबसे बड़े expert Motilal Oswal financial services के को फाउंडर और चेयरमैन रामदेव अग्रवाल साहब हमारे साथ आज स्टूडियो में आ चुके हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है, लंबे समय बाद आपसे स्टूडियो में मुलाकात हो रही है। तो जनरली हम जब मिलते हैं लंबे समय बाद तो हाल चाल पूछते हैं, चाल बाजार की आपको बतानी है, हाल अपने बताने हैं। वेल्थ अगर अच्छी बन रही तो आपके हाल अच्छे हैं, चाल बाजार की आप बताएंगे तो हमें पता चल जाएगा आगे क्या हो रहा है।
हाँ, जैसे आपने बोला कि लाइफ टाइम हाई, <clears throat> सो यदि वेल्थ अच्छा है, हेल्थ अच्छा है, फिर सब कुछ अच्छा है।
जी, तो पहले सर हेल्थ से शुरुआत करूं, फिट एंड फाइन एकदम टचवुड।
हाँ, एकदम परफेक्ट। हाँ
ओके, LIFE HIGH ये दिख रहा है मार्केट का लगभग लगभग उन लेवल के आसपास है।
हाँ,
Wealth बन रही है सर?
देखिए लाइफ टाइम हाई है सिर्फ लास्ट पचहत्तर साल का, अगले पचहत्तर साल का लाइफ टाइम हाई नहीं है।
हम्म, आहा, ओके,
तो ये क्या है, ये जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ कि मैं तो सौ के इंडेक्स से चालू किया था, सौ का Sensex, हाँ, तो वहाँ से बासठ तिरसठ हज़ार का Sensex अभी मैं देख रहा हूँ।
हम्म हम्म, Sensex होता
तो ये तो बाज़ार बारह तेरह चौदह परसेंट से बढ़ते ही चला जाता है। मतलब अभी जो आपका अठारह हज़ार साढ़े अठारह हज़ार का NIFTY है तो वो सैंतीस अड़तीस हज़ार चालीस हज़ार, ये समझ लीजिए आप, ये है तेईस, तो आपको तेईस पाँच अट्ठाईस, अट्ठाईस से तीस के बीच में कभी भी आपको चालीस हज़ार का इंडेक्स दिखेगा आपको।
जी,
अब वो कब होगा, कैसे होगा, किस स्पीड से होगा,
2028 से 2030 के बीच में 40,000 के आसपास का NIFTY का टारगेट बनता है इस हाँ, ये आपने आज हेडलाइन दी मुझे सर जी।
बनता है। हाँ <laughs> नहीं, ये क्या है कि आप लोग ऑल टाइम हाई बोलते तो ऐसा लगता है कि भैया बस नीचे, नहीं नहीं अब यहाँ से नीचे जाने का है, ऐसा नहीं है।
<laughs> जी, बहुत हो गया, हाँ बहुत हो गया, हाँ। <laughs> इसी जी आगे बिल्कुल,
ये ऑल टाइम हाई है पीछे के लिए, आगे के लिए ऑल टाइम हाई नहीं है। आगे का वही बता रहा हूँ, आगे का ऑल टाइम हाई बता रहा हूँ मैं, अगले सात आठ साल ऑल टाइम हाई चालीस हज़ार का समझने का।
हम्म हम्म,
अब वो ध्यान में रख के फिर उसके बाद इन्वेस्ट करना। ये टाइम बाजार से बाहर रहने का नहीं है।
हाँ, ये दूसरी हेडलाइन है, बाहर नहीं रहने का।
हाँ, बाहर नहीं रहे, बाहर ना रहे। आपको जो खरीदना है जैसे खरीदना है खरीदो, गंदे स्टॉक खरीदना है, सस्ते स्टॉक खरीदना है, ग्रोथ स्टॉक खरीदना है, वैल्यू, बट बाजार के अंदर रहो आप, वो बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
क्योंकि देखिए बाजार का जैसे देखते देखते ऑल टाइम हाई पहुंच गया, ऐसे जो है हो सकता है कि जैसे लास्ट ईयर हम सोचे थे फिर दस पंद्रह परसेंट बनेगा, नहीं बना, अर्निंग्स आया बारह पंद्रह परसेंट, बट उतना से वैल्यूएशन करेक्शन हो गया, तो बहुत अच्छा हो गया।
हम्म। हम्म। करेक्ट,
उससे क्या है, फाउंडेशन सॉलिड हो गया, एक साल करेक्ट हो गया बाजार।
हल्के हो गए। हम्म।
अब इस साल जो है मेरे को लगता है कि अर्निंग से ऊपर बाजार चल सकता है। मान लो बारह पंद्रह परसेंट का अर्निंग्स आया तो हो सकता है बाजार सत्रह अठारह बीस टका भी चले, हो सकता है बाजार फ्लैट रहे, पाँच सात टका बढ़े, लेकिन जितना देर बाजार यहाँ रुकेगा उतना ही आपका धन इकट्ठा हो रहा है।
हम्म। हम्म।
वो रिकरिंग डिपॉजिट है, वो क्यूमुलेटिव रिकरिंग डिपॉजिट है, वो दो हज़ार तेईस अभी मान लो तेईस चौबीस चला तो चौबीस पच्चीस चलेगा।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
बट क्या इतने सारी अच्छी चीज़ें हो रही हैं, इकोनॉमी रिकवर हो रहा है, आपका एफ आई का व्यू पॉजिटिव बनते जा रहा है, earnings are shaping up, valuations are reasonable, best है
हम्म। हम्म। बिल्कुल बढ़िया समय, एकदम फर्स्ट क्लास समय है। और आमतौर पर Sensex NIFTY का लेवल सर को पता भी नहीं होता। कई बार जब शो के पहले पूछते मुझे सर, अरे लेवल क्या चल रहा है ये तो बता दो। <laughs> लेकिन आज सर ने बोला कि अगर 2028 2030 तक इसी स्पीड से रहे और रहना भी चाहिए तो आप चालीस हज़ार की NIFTY के भी दर्शन कर लें तो बड़ी बात नहीं। सर आपने कई सारे कारण बताए, मैं एक एक करके उस पर आता हूँ। सबसे पहले जो आप हमेशा सबसे ज़्यादा देखते हैं, भाई जिसमें पैसा लगाना वो कमा रहा है कि नहीं, राइट।
बस।
तो ये अर्निंग सीजन, रिजल्ट सीजन भी खत्म हुआ है।
हाँ,
आ, इस रिजल्ट सीजन को देखने के बाद आप हमारी कंपनियों की कमाई को लेकर पहले से ज़्यादा कॉन्फिडेंट है?
रिजल्ट भी ठीक आया है, ज़्यादा निगेटिव नहीं आए।
हम्म।
पॉजिटिव बैंकिंग और फाइनेंस सेक्टर में तो था ही, आ, वो बहुत ज़ोर से आया। ये क्वार्टर में और ज़ोर से दिखेगा क्योंकि लास्ट ईयर का फर्स्ट क्वार्टर ख़राब था, तो इस बार बहुत बड़े बड़े डेल्टा आएंगे जून क्वार्टर में। तो फिर उसके बाद जो है मतलब फिर बेस इफेक्ट आना चालू होगा और थोड़ा स्लो डाउन हो जाएगा। तो आ, लेकिन क्या है, सबसे बड़ी चीज़ हो रही है कि जो रिकवरी थी वो के शेप थी पहले, जितने सब डिस्क्रिशनरी अपर एंड आइटम थे, जैसे कार है, कार बिक रहा था लेकिन मोटरसाइकिल नहीं बिक रहा था।
हम्म। हम्म।
अब वो थोड़ा वाइड स्प्रेड हो रहा है, अब वो के शेप नहीं दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि now it is wide spread recovery, finally trickle down जो है ना tier three tier four villages तक पहुंचा है।
ओके। हम्म। थोड़ा नीचे के लेवल पर भी आ रहा है। हम्म हम्म।
क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि जो अभी टू व्हीलर का डिमांड जो है वो बहुत रोबस्ट था।
हम्म। मजबूत,
अभी आप देखिए बजाज ऑटो, हीरो मोटोकॉर्प, ये सब जो है बीस बीस पच्चीस पच्चीस परसेंट चल गए।
करेक्ट।
ये चलते कि भी अप्रैल मई में उनका डिमांड बहुत बढ़िया था और शायद जून का भी महीना बहुत अच्छा जा रहा है।
हम्म।
तो ये देखते हुए ऐसा लग रहा है कि now recovery is becoming very broad spread. अच्छा, जो क्रेडिट ऑफ टेक है, जो ब्रॉड नंबर है, वो भी आपका जो है तेरह चौदह परसेंट पंद्रह परसेंट अभी भी चल रहा है।
जी।
अच्छा, उसके ऊपर से आप देखिए कि जीएसटी कलेक्शन जो है, जो कोई फर्ज नहीं कर सकता है, every month it is coming, वो भी 157,000 crore first month of the year after 187।
hmm
तो ये भी बहुत अच्छा है। और मुझे लगता है कि बारह परसेंट ग्रोथ है लास्ट ईयर से, फिर वापस जो अगला महीना आएगा वो भी अच्छा है। सो सब हिसाब से पीएमआई देखिए आप, मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज तो सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री है, मैन्युफैक्चरिंग आल्सो फिफ्टी सेवन, बस सब मिला के माहौल बहुत अच्छा है।
हम्म मजबूत है, करेक्ट। हम्म
और इन्फ्लेशन भी अंडर कंट्रोल है, इंटरेस्ट रेट भी पिक आउट हो गया है।
हम्म हम्म
तो अभी अब तो मतलब यानी बाजार में शॉपिंग करना ही पड़ेगा।
चलिए, शॉपिंग तो, और वैसे तो आपके लिए तो शॉपिंग का समय वो होता है जब थोड़े ठंडे हो मार्केट ढीले हो, लेकिन अब तो फिर भी अभी यहाँ से भी अच्छी मजबूती वाला माहौल है। तो एक कारण तो आपने बताया कंपनियों की कमाई मजबूत है और टैक्स कलेक्शन और इकोनॉमी के हालात काफ़ी बेहतर हैं, लेकिन हमारे हालात देखते तो मतलब सीना चौड़ा हो जाता है और बाहर के हालात देखते तो ऐसा लगता है कि मामला ढीला हो जाता है।
हम्म
आज ही वर्ल्ड बैंक ने कहा भी है कि ग्लोबल ग्रोथ का तो अनुमान बढ़ा रहे हैं, वन पॉइंट सेवन परसेंट से टू पॉइंट वन परसेंट कर रहे हैं इस साल के लिए, लेकिन हमारा घटा रहे हैं सिक्स पॉइंट सिक्स से सिक्स पॉइंट थ्री कुछ ऐसा कर रहे हैं।
हम्म हम्म हाँ वो ठीक,
तो क्या आ, ऐसा नहीं होगा कि सर हम तो मजबूत ही, हमारी तो ग्रोथ है, अगर बाहर की इकोनॉमी और ज़्यादा ग्रो करेगी तो हमारे जो कुछ ये सेक्टर्स, कुछ कंपनियां जो ग्लोबल मार्केट पर डिपेंडेंट है, उनकी ग्रोथ और बढ़ेगी सर?
वो सब इकोनॉमिक्स लोग से पूछे वो कैलकुलेशन कैसे कर रहे हैं वो मैं ना, लेकिन ब्रॉडली इवन 6.2 6.3 जो बोल रहे हैं वो, और वो तो सी point three point four plus minus तो जो भी बोलते हैं एक साल पहले उसका सब आता है, उसका पता directionally they are also saying कि India is going with the fastest growing large economy, तो that you can't take away.
हाँ हाँ, वो भी आ जाए जी। हम्म Correct.
तो ये देखिए बाजार, सी इंडिया जो है लास्ट बीस पच्चीस साल में जो एक डेढ़ परसेंट ऑफ ग्लोबल जीडीपी था, अब हो गया साढ़े तीन परसेंट, लेकिन एफ आई ने उतना लोकेशन बढ़ा नहीं पाया।
हम्म हम्म
अब यहाँ से अगले दस साल में जो दस साल, अभी अगले दस साल सबसे इंपॉर्टेंट है, कोई भी आदमी इन्वेस्ट कर रहा है तो, तो अगले दस साल में ये पाँच से छः प्रतिशत हो जाएगा Indian GDP to the world.
हम्म हम्म हम्म
अब उसमें आप अलोकेशन कैसे आप मतलब यानी एक डेढ़ परसेंट पर रुके रहेंगे आप, तो अलोकेशन तो आएंगे, बहुत ज़ोर से आएंगे, और जब आएगा तो वो गए भी तो होलसेल में गए और आएंगे भी तो होलसेल में, तो बिना भाव देखे वो बेचते हैं और बिना भाव देखे खरीदेंगे।
हम्म करेक्ट।
अब वो कब होगा वो मैं नहीं मालूम।
तो ये जो भगदड़ मचेगी जब एक और लोकल मनी है, हमारे इन्वेस्टर्स बार मैच्योर हो चुके हैं, शुरू शुरू में सब बोलते हैं रॉबिन हुड है, रॉबिन हुड है।
हाँ। हाँ। हाँ नहीं डटे हुए हैं वो, बिल्कुल डटे हुए हैं।
हाँ, पहले लगता था दो हज़ार बीस में रॉबिन हुड आए, लेकिन ये तो बड़े मैच्योर निकले, निकाल नहीं रहे पैसा, है ना।
हाँ नहीं नहीं निकल नहीं रहे।
अब एक तरफ लोकल मनी है, दूसरा तरफ जब एफ आईज आएंगे, ये दोनों इंजन एक साथ फायर करेंगे तो सर मार्केट का क्या होगा?
हाँ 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 मार्केट ऊपर जाएगा, लेकिन इसमें क्या है, जो ये प्रमोटर्स हैं, जो डोमेस्टिक प्रमोटर्स हैं, उनके लिए वो थोड़ा सप्लाई करेंगे, न्यू इश्यूज आएगा, which is very healthy process.
हम्म सप्लाई
ये बाजार का नियम है कि भाई आप बाजार ऊंचा जाता है तो आपको नए सप्लाई आने चाहिए, तो बाजार उससे ब्रॉड बेस भी होता है।
आना चाहिए।
जो जो कंपनी दो साल डेढ़ एक डेढ़ साल से जिनका आईपीओ नहीं हुआ है, अटका हुआ है, वो सब कंपनी लाइन से या प्राइवेट इक्विटी के जितने एग्जिट्स हैं वो सब होंगे।
हम्म। हम्म।
तो क्लियरली जो अभी प्राइवेट में अनलिस्टेड है वो पैसा यहाँ पर फ्री होगा और फिर वो जाके फिर प्राइवेट इक्विटी में जाएगा।
हम्म।
और इस तरफ जो है जो प्रमोटर्स जिनको लगता है कि भाई अभी मेरे को बहुत बड़ा घर खरीदने का है या मेरे को और कुछ करने का है, so they will also keep supplying some amount of profit booking from promoter side, वो भी होगा। सो वैसे लेकिन लेवल तो बढ़ते जाएगा।
एफ आई कब आएंगे फुल फ्लेज एकदम, कि किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं?
वो तो उनसे पूछने से वो वो ही बताएंगे आपको, क्योंकि <laughs> वो जब आएंगे तो ही आएंगे। मतलब वो आ, उनसे पूछ के कोई फ़ायदा नहीं, कोई आदमी है नहीं वहाँ, एफ आई का कोई जत्थेदार हो ऐसा कोई नहीं है, समझे ना। <laughs> मतलब अब देख रहे हो ट्रेंड तो बन ही रहा है, सब लोग का रिकमेंडेशन है।
हम्म।
And ultimately GDP growth rate, corporate profit growth है सस्टेन वे में आएगा तो कोई चॉइस नहीं है।
अच्छा सर, आपने ऑटो की बात की, आपका फेवरेट सेक्टर भी रहा है, लेकिन रेट सेंसिटिव स्टॉक्स जितने भी है, हाँ। बैंक, ऑटो, रियल एस्टेट जो हिंदुस्तान की इकोनॉमी से जुड़े हैं, गजब के नंबर्स, गजब की ग्रोथ, क्या ये अभी भी ये स्पेस है जहाँ बुलिश रहना चाहिए?
लेकिन इनका ये क्या पूरा बारह महीना जो ख़राब था इनका, मतलब the base effect है।
हम्म हम्म
जैसे पर्टिकुलर इन टू व्हीलर वगैरह में जो है उनका लास्ट ईयर उतना अच्छा नहीं था, ये ये पहला साल चालू हुआ तो उनका बेस नीचे है, तो उसी कारण से growth rates are looking much higher, बीस टका पच्चीस टका ऐसा दिख रहा है, which will come down to twelve thirty नवन।
हम्म राइट
अगले साल आप देखेंगे तो वो बारह पंद्रह परसेंट में अटक जाएंगे वो।
हम्म
So clearly sustainable rate is not twenty twenty five but more ten twelve percent thirteen percent इस टाइप का आएगा वो।
हम्म
सो, लेकिन जैसे आपने रेट सेंसिटिव में आपने रियल एस्टेट की बात की, तो रियल एस्टेट जब पहले तो ड्यूटी कट ओवर हुआ शुरू में डेढ़ डेढ़ साल पहले, तो लोगों को लगा भाई चलो उसकी वजह से हो रहा है।
उसकी वजह से बात।
अब लेकिन डिमांड सस्टेन्ड है, सस्टेन्ड है across India, across India.
हम्म
So मेरे ख्याल से रियल एस्टेट एक बहुत बड़ा सेक्टर है।
हम्म
और जैसे सी बाजार से भी जो है ना, जब बाजार में जो Wealth क्रिएट होता है उसका भी कुछ पोर्शन जो है रियल एस्टेट में जाता है।
करेक्ट।
अच्छा, इस बार क्या बाजार में इतना ज़्यादा डीप करेक्शन नहीं हुआ, बाजार रुका जरूर एक साल से, एक like last year was a flat year, तो बाजार रुका हुआ था।
हम्म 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 हम्म
उससे क्या हुआ कि सब लोगों को जिसका जिसका मान लो दस करोड़ का बीस करोड़ हो गया, उसको यदि पाँच छः करोड़ निकालने का तो बहुत आराम से उन्होंने बेच के रियल एस्टेट में डाला है।
हम्म
तो इस ढंग से जो है ना अब रियल एस्टेट के लिए जो कैपिटल सप्लाई चाहिए वो मिल रहा है, और वो बहुत कुछ जो है ना Wealth ट्रांसफर हो रहा है from stock market also.
हम्म correct. Hmm
So as a as a market goes up, यहाँ से जैसे मान लो अट्ठारह हज़ार का बीस बाईस हज़ार होता है, तो मेरे लगता है इसका ज़्यादा इफेक्ट आएगा आपको रियल एस्टेट में बूम।
हम्म बिल्कुल, रियल एस्टेट सेक्टर में भी बूम होगा और जाहिर सी बात है उसका असर फिर स्टॉक्स में भी आना ही आना है।
हाँ
अच्छा, एक और बैंक्स को लेकर आपसे राय लेना चाहता हूँ।
हाँ
दो तरह के व्यू बड़े स्ट्रॉन्ग है, एक तो ये कि भाई बिजनेस जोरदार सब कुछ है, दूसरी तरफ काफ़ी लोग यार मानते हैं कि जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है पीक आउट हो रहे हैं, आ, अब थोड़ा रुकना चाहिए। तो आपका व्यू क्या है इस वक्त बैंकिंग सेक्टर पर?
देखिए, हम तो किसी न किसी बैंकर से हमेशा ही मिलते रहते हैं, हर हफ्ते एक आध से मुलाकात हो जाती है।
जी जी,
तो सब यही बोल रहे हैं कि भाई it's a dream dream run right now.
Dream run,
हाँ, मतलब highest margin and lowest credit cost.
तो अच्छा, डिमांड भी बहुत बढ़िया है, ऐसा नहीं कि डिमांड में कुछ एकदम।
हम्म
अच्छा, दूसरा क्या है कि इन्होंने जो कोविड के टाइम में जो भी राइट ऑफ किए थे वो सब रिकवरी भी हो रहे हैं।
करेक्ट। हम्म हम्म
सो सब तरफ से उनके मतलब हालत अच्छी है और क्रेडिट ग्रोथ अच्छा है अभी भी।
हम्म जी।
सो मार्केट का एक नियम है कि भाई एकदम टॉप हो गया तो मतलब सिक्लिकल है, चलो थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करें, थोड़ा स्लो जाए।
हम्म
लेकिन मुझे लगता है कि क्रेडिट लेंडिंग तो हुआ ही नहीं अभी, लेंडिंग तो सिर्फ बारह महीने हुआ है अभी, उसके पहले तो पूरा का पूरा कोविड के कारण से इफेक्टेड था और क्लीन था।
हम्म हम्म
सो बैंक को, बैंक के तकलीफ चालू होने के लिए कुछ ना कुछ क्रेडिट एक्सपांशन होना चाहिए और गलत क्रेडिट एक्सपांशन होना चाहिए।
हम्म
अभी तो जो एक साल में बहुत हेल्दी क्रेडिट हुआ है, अभी यहाँ से जो है ना थोड़ा जब मतलब रेस चालू होगा तो बहुत ज़्यादा क्रेडिट होगा और बहुत गलत ढंग का क्रेडिट होगा, वो अभी चालू नहीं हुआ है।
हाँ। करेक्ट करेक्ट। हम्म वो अभी समय है उसका।
हाँ, वो और आरबीआई भी गार्ड में है, बैंक भी बहुत गार्ड में है, एंड सो बिना गलत काम किए भी उनके पैसे कमा रहे हैं अच्छे से।
हम्म हम्म हम्म
तो मुझे लगता है कि अभी भी it is too early to call the top for the banking.
हम्म बड़े इंटरेस्टिंग आपने बताया, अभी भी थोड़ा वक्त है, इतना जल्दी टॉप आउट।
हाँ।
ए, ए, एक और स्पेस जो पिछले साल दो साल में बड़ी सुर्खियों में रही है, पैसे टूटे भी हैं लोगों के, बन भी रहे हैं थोड़े थोड़े, ये न्यू एज ई कॉमर्स कंपनियां जो आईपीओ आए हैं।
हम्म। हाँ, वो वो बहुत इंटरेस्टिंग होगा,
हाँ, सो सर आपके व्यूज जानना चाहता हूँ मैं, क्या मतलब अब ये अच्छे लेवल आ गए हैं जहाँ पे पैसा लगाया जाए या इनसे डरते रहना चाहिए?
उससे थोड़ा ऊपर आ गया है।
उससे थोड़ा ऊपर आए, अच्छे लेवल से थोड़ा और ऊपर आ गए, जरा समझाएं सर।
थोड़ा ऊपर आ गया। सी देखिए क्या था डिजिटल में जो है ना, सबसे पहले हम लोग बहुत तेज़ी में आए, थोड़े बहुत गलत भाव में शेयर भी खरीदे, घाटे भी किए, लेकिन वहाँ से एकदम स्टिप ग्लोबल करेक्शन हुआ और यहाँ भी करेक्शन हुआ।
जी। हम्म हम्म हम्म
लेकिन वही जो होना था कि भाई नीचे आके जो है ना सब एंटरप्रेन्योर्स जो है वो सब के सब सोच रहे हैं कैसे हम पाथ टू प्रॉफिट करें, कैसे जल्दी से जल्दी हम प्रॉफिट में आए।
हम्म राइट।
तो अभी होड़ लगी है कि कौन पहले प्रॉफिट दिखाएगा।
हम्म
तो जितने भी आठ दस कंपनी लिस्टेड हैं सब अच्छी कंपनीज हैं, सब वेल फंडेड है।
हाँ। हम्म
लेकिन अब जो होड़ लगी है कि भाई हम इस क्वार्टर में दिखाएंगे, अगले साल दिखाएंगे, तो अब जो है ना ऐसा लग रहा है कि ये प्रॉफिट कमाएंगे।
हम्म
तो अब जैसे प्रॉफिट के ये आएंगे तो इसमें क्या है, इसका एक बिजनेस मॉडल क्या है कि भाई इनका एसेट लाइट है पूरा का पूरा, सब राइट ऑफ कर दिए, जो भी कॉस्ट ऑफ है उनका कोई प्लांट मशीन है नहीं।
हम्म करेक्ट।
जैसे आप जो भी दूसरा सीमेंट प्लांट लगाते हैं, स्टील प्लांट लगाते हैं या रिटेल लगाते हैं, फिजिकल रिटेल लगाते हैं, उसमें क्या है आपको दुनिया भर के कैपेक्स होता है और सब वो पी एन एल में, सॉरी बैलेंस शीट में चलाता है और फिर अमोर्टाइजेशन से आता है धीरे धीरे।
हम्म जी। हम्म हम्म
यहाँ पर क्या है, सब उन्होंने राइट ऑफ कर दिया पीछे। अब जो आएगा बहुत ख़राब प्रॉफिट आएगा। अब अभी देखिए प्रॉफिट उन्होंने नहीं कमाया है, अभी promise to profit is much much more in visible range.
हाँ।
अब दिख रहा है, दिख रहा है कि हाँ।
हाँ, दिख रहा है कि अब, अब आ जाएंगे मतलब। हाँ।
अच्छा, एक दो चीज़ डिसरप्टिव भी होने वाला है, जैसे रिटेल है, रिटेल मतलब बोलते हैं सात सौ बिलियन डॉलर का रिटेल है, जो आपका ग्रोसरी का रिटेल है, तो वो रोज़मर्रा की चीज़ है।
हम्म करेक्ट।
अब उसमें क्या है कि ये ये भाई लोग सब जितने क्विक कॉमर्स है जो इंस्टा इंस्टा मार्ट है आपका इसका क्या नाम है जोमेटो का जो है ब्लिंकिट।
हम्म। हाँ ब्लिंकिट ब्लिंकिट।
सो जैस दूसरे तीन चार हैं वो सब जो है वहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से मतलब यानी वो अपना डार्क स्टोर सेटअप करते आ रहे हैं और बहुत फास्ट ग्रो हो रहा है।
हाँ हाँ। हम्म।
तो फूड करता तो था ही उनका, लेकिन ये दूसरा बिजनेस जो है ना is also becoming very interesting और बहुत लार्ज अपॉर्चुनिटी है एंड ग्रोइंग अपॉर्चुनिटी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसा जो है मुझे लग रहा है कि यहाँ से भी इस सेगमेंट से एक दो बड़े कंपनी निकलेंगे, मतलब यानी पचास सौ दो सौ बिलियन डॉलर वाले समय से इवेंचुअली निकलेंगे, पक्का निकलेंगे, क्योंकि कंसोलिडेट भी है।
हम्म। हम्म। निकलेंगे। वो इवेंचुअली दस साल पंद्रह साल में बन सकते हैं।
देखिए आपका जब बिजनेस चालू हो रहा है तो पहले पच्चीस पचास कंपनी होती थी, वो धीरे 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 करके घटती थी।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
जैसे हम लोग ब्रोकिंग चालू किए एटी सेवन तो पाँच सौ कंपनी थे, अब जाके दस पंद्रह बीस हुई।
करेक्ट। ठीक बात।
तो यहाँ पर क्या है, शुरू से ही दो कंपनी बस।
हम्म।
तो if the opportunity is large and एक दो कंपनी है तो मेरे ख्याल से इनको इनको वैल्यू क्रिएट करने का यदि मान लो मैनेजमेंट सही ढंग से चलते रहे तो इनके पास बैलेंस शीट में पैसे भी हैं, इनको आता भी काम करने का, और नया ये अपने आप में रिवोल्यूशन है, डिलीवरी अपने घर में हर चीज़ की डिलीवरी हो रही है।
हम्म। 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 हम्म।
ये तो।